नमस्कार, nakshtraduniya चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे शुक्र से राहु अलग-अलग भावों में बैठे होने पर किस प्रकार के फल देते हैं। यानी शुक्र ग्रह के साथ राहु बैठ जाएं तब क्या फल मिलते हैं, शुक्र से राहु दूसरे भाव में, तीसरे भाव में, चौथे भाव में और इसी प्रकार क्रमशः बारहवें भाव तक राहु ग्रह के क्या फल होंगे, इस पर आज के वीडियो में हम विचार करने वाले हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, वीडियो ज्ञानवर्धक लगे तो लाइक भी करें। आइए शुरू करते हैं। मित्रों, सबसे पहले हम बात करेंगे शुक्र और राहु किसी भाव में यदि एक साथ बैठ जाए तो किस प्रकार के फल मिल सकते हैं। देखिए, शुक्र ग्रह की बात करें तो शुक्र भौतिक वस्तुओं के कारक हैं, जीवन में प्राप्त होने वाले ऐश्वर्य के कारक हैं। समस्त प्रकार के सुखों को देखने के लिए शुक्र की कुंडली में अच्छी स्थिति होना अनिवार्य है। राहु की बात करें तो राहु एक भ्रमात्मक ग्रह है, यानी मायावी ग्रह है। यदि शुक्र और राहु दोनों एक साथ किसी भी भाव में यदि बैठ जाएंगे तो सामान्यतः ये युति ठीक नहीं कही जाती, क्योंकि शुक्र और राहु जब किसी भी भाव में एक साथ बैठेंगे तो लंपट योग का निर्माण होता है। लंपट का तात्पर्य है जातक विपरीत के प्रति कुछ ज़्यादा ही आकर्षित रह सकता है, इस प्रकार की संभावनाएं बनती है। शुक्र और राहु विशेष रूप से लग्न भाव में एक साथ बैठ जाएं या छठे भाव में, आठवें भाव में या बारहवें भाव में एक साथ बैठ जाएं तो स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं रह सकती है। शुक्र और राहु जब एक साथ बैठेंगे तो ज़्यादा बोलने वाला व्यक्ति होता हो सकता है, ज़्यादा बोलेगा भी और श्रृंगारी किस्म का भी होगा, यानी जरा जरा सी देर में या कुछ समय में अपने मुंह को बार बार दर्पण में देखने वाला। कहने का तात्पर्य है कि वह सुंदर दिखने का शौकीन होगा, ठीक है। हालांकि सुंदर दिखने के शौकीन होने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन शुक्र और राहु जब साथ बैठेंगे तो जातक गलत आदतों का शिकार हो, इस बात की एक संभावना बन सकती है। हालांकि ये आवश्यक नहीं कि दिखावटी रूप से वह गलत आदतों का शिकार हो, हो सकता है कि आंतरिक कुछ आदतें ऐसी हों जो बाहरी रूप में प्रकट ना हो पाएं। इसके अलावा शुक्र राहु यदि एक साथ बैठते हैं तो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की संभावना भी बनती है। वैवाहिक जीवन में परेशानी का कारण ये शुक्र राहु की युति बन सकती है, इसकी एक संभावना है, परंतु ऐसा आवश्यक नहीं है, क्योंकि शुक्र और राहु पर यदि किसी शुभ ग्रह का प्रभाव पड़ जाए या शुक्र उच्च के होकर बैठे हुए हों, ठीक है, या फिर राहु ग्रह और शुक्र ग्रह में अंशात्मक रूप से दूरियां हों तो उसमें कमी देखी जाएगी। हालांकि जातक भौतिक वस्तुओं का शौकीन फिर भी होगा। शुक्र और राहु मान लीजिए किसी ऐसे भाव में बैठे हैं जहां पर ये शुभ ग्रहों के प्रभाव में आ जाएं और शुक्र मान लीजिए उच्च का हो जाए, तो ऐसी परिस्थिति में ये राहु ग्रह भी जातक को ऊंचाइयां देने का कार्य करता है। मान लीजिए कि मिथुन राशि के होकर राहु ग्रह बैठ जाएं, ठीक है, तो जातक को ये ऊंचाइयां देने का कार्य भी करते हैं। जातक टेक्निकल माइंडेड हो सकता है, तकनीकी क्षेत्रों का जानकार हो सकता है, यानी आज के परिवेश में काम निकालने वाला हो सकता है, इस बात की संभावना बनती है। लेकिन मान लीजिए कि राहु ग्रह नीच अवस्था के होकर या पीड़ित होकर लग्न भाव में या पंचम भाव में बैठ जाएं और लग्नेश भी पीड़ित हो या पंचमेश पीड़ित हो, तो ऐसी परिस्थिति में जातक चिड़चिड़े स्वभाव वाला हो सकता है, कार्यों में लापरवाही बरतने वाला हो सकता है, ठीक है। अगर राहु कुंडली में कारक नहीं है तो ऐसी स्थिति में भ्रम बुद्धि का शिकार कई बार हो सकता है, यानी क्या करना है क्या नहीं करना है इस बात का भान उससे कई बार नहीं रह पाता, इस बात की संभावना बनती है। यानी कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो शुक्र राहु की युति को मैक्सिमम स्थितियों में ठीक नहीं माना गया है, लेकिन फिर भी पूरी बात ध्यान रखना आवश्यक है कि अगर मान लीजिए इनके बीच डिस्टेंस ज़्यादा हो, शुभ ग्रहों के प्रभाव में आ जाए, राहु कमजोर पड़ जाए, तो ऐसी अवस्था में हम ये नहीं कह सकते कि जातक कोई बुरे मार्ग पर ही ले जाएगा, बल्कि कई बार ये कार्यों को बनाने वाली युति भी बन सकती है। मित्रों, शुक्र से राहु यदि दूसरे भाव में बैठ जाएं तो ये स्थिति कुछ इस प्रकार से रह सकती है। जातक कड़वा बोलने वाला हो सकता है, परिवार और कुटुंब के लोगों के साथ उसके मतभेद रह सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा व्यर्थ का धन खर्च करने वाला भी जातक रह सकता है यदि राहु यहाँ पर पीड़ित हो, नीच राशि या शत्रु राशि के होकर बैठे हो या अकारक हो, तो ऐसी परिस्थिति में जातक आश्रित रह सकता है। खान पीन में विशेष सावधानी बरतनी चाहिए। यदि आप जितने शाकाहारी रहेंगे राहु उतना ठीक रहेगा। यदि आप शाकाहारी नहीं रहे तो ऐसी परिस्थिति में ये राहु बुरी मार्ग, बुरे मार्ग की तरफ भी जातक को धकेलने का प्रयास कर सकता है। तो अतः शाकाहारी बने रहें और जितना हो सके विनम्रता बनाए रखें, तो फिर ऐसी परिस्थिति में राहु के नकारात्मक प्रभाव में निसंदेह रूप से कमी आती है। अब मान लीजिए कि राहु ग्रह उच्च अवस्था के होकर बैठ जाएं दूसरे घर में, जहां पर शुक्र बैठे हुए वहां से दूसरे घर में, और धनेश की स्थिति कुंडली में मजबूत हो, तो ये राहु आकस्मिक धन लाभ कराने वाले भी बन सकते हैं, शत्रु हंता योग बनाते हैं और जातक अपने दुश्मनों को आसानी से पहचान लिया करता है। कार्य क्षेत्र में भी कहीं ना कहीं आसानी हो जाती है। मित्रों, शुक्र से राहु तीसरे भाव में बैठे हुए हों और कुंडली का तृतीय ग्रह मजबूत हो यानी शुभ प्रभाव में हो, तो ऐसी परिस्थिति में निसंदेह राहु अच्छा फल देंगे, जातक को पराक्रमी बनाएंगे, बुद्धिमान होगा, जातक योग्य अभ्यासी भी हो सकता है, बलवान होगा और लंबी आयु जिएगा। भाइयों के साथ हालांकि कुछ हद तक वैचारिक मतभेद रह सकते हैं, लेकिन ये राहु अपनी दशा अंतर्दशा के दौरान यदि कारक ग्रह बन रहे हैं तो लाभ देने का कार्य भी करते हैं। परंतु हमें एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि राहु शॉर्टकट तरीके से धन कमाने की धन कमाने के रास्तों पर आपको आगे बढ़ा सकता है। तो शॉर्टकट तरीके ना अपनाएं, विधिवत तरीके से जो कानून सम्मत कार्य हैं वही करें, तो निसंदेह आप जीवन काल में धनवान भी होंगे और भाग्यवान भी होंगे, आपका व्यापार और धंधा भी खूब चलेगा यदि राहु ग्रह मजबूत हों और तृतीय शुभ ग्रहों के प्रभाव में हो। तो ऐसी परिस्थिति में निसंदेह ये राहु आपको दशांतर दशा के दौरान सुफलदायी बनेंगे यदि कारक ग्रह हों और स्वक्षेत्रीय, मित्र क्षेत्रीय या उच्च राशि के होकर बैठे हुए होने चाहिए। मित्रों, शुक्र से राहु चौथे घर में बैठे हुए हों, इसके अलावा चतुर्थेश और चतुर्थ भाव अशुभ ग्रहों के प्रभाव में हो, तो जीवन काल के दौरान आर्थिक परेशानियां बनी रहती हैं, दुखी रह सकता है किसी भी कारणवश जातक। इसके अलावा हृदय शुद्ध ना हो इस बात की संभावना भी बनती है। राहु जब चतुर्थ में बैठेंगे तो आकस्मिकता को भी बढ़ाने वाले हो सकते हैं, यानी आकस्मिक रूप से कोई संकट आ सकता है, कभी कभार इस प्रकार की संभावना भी बनती है। आकस्मिक धन लाभ की जगह धन हानि हो जाए, धन बचाने में जातक को दिक्कत का अनुभव हो, तो इस प्रकार की स्थिति बन सकती है। हालांकि कार्य क्षेत्र में ये राहु उसे आसानी कर दिया करते हैं यदि दसवें की स्थिति कुंडली में शुभ हो तब। लेकिन ध्यान रखें कि प्रमुख रूप से अगर देखा जाए, मोटे तौर पर यदि देखा जाए कि चतुर्थ भाव में राहु बैठे हों या फिर शुक्र से राहु चतुर्थ हों, तो सामान्यतः ये स्थिति ठीक नहीं कही जा सकती। मित्रों, शुक्र से राहु पांचवें हों या फिर पंचम भाव में राहु बैठ जाएं, तो ऐसी परिस्थिति में शेयर मार्केट इत्यादि में जातक की रुचियां हो सकती हैं। धन कमाने के लिए वह काफ़ी प्रयत्नशील रहेगा, लेकिन राहु के दशांतर दशा के दौरान विशेष रूप से यदि जातक पढ़ाई कर रहा है तो उसमें कहीं ना कहीं डिस्टर्बेंस की ये सूचना देता है, यानी कहीं ना कहीं जातक का मन पढ़ाई में ना लगे, इस प्रकार की स्थितियाँ बनती हैं। धर्म करेगा लेकिन धर्म इस प्रकार से करेगा कि वह धर्म भी करे और उसका नाम भी हो, ठीक है। संतान सुख इत्यादि की दृष्टि से राहु ठीक नहीं कहा जा सकता, यानी संतान सुख में बाधा या वैचारिक मतभेद की सूचना देता है। सुख की चाह करने वाला होगा, कोई भी कार्य पूरा ढंग से नहीं कर पाएगा, यानी कार्य को अधूरा छोड़ देगा और इसके बाद नया कार्य स्टार्ट कर देगा। तो कृपया ध्यान रखें कि इस प्रकार की स्थितियाँ बन रही हों तो कार्य को बीच में ना छोड़ें, उसे पूरा करें, ठीक है। जातक का स्वभाव थोड़ा सा चिड़चिड़ा हो सकता है क्योंकि राहु की नवी दृष्टि लग्न भाव पर जाएगी। लंपट प्रकार का योग भी बन, बनता है। भौतिक सुखों की प्रधानता जीवन काल के दौरान बनी रहेगी। धन को प्राप्त करने के लिए आतुर रहेगा, इसलिए सोच समझ कर कार्य करें, विधिवत तरीके से कार्य करें ताकि दिक्कतों से बचा जा सके। आइए अब बात करें कि शुक्र से राहु यदि छठवें हों तो किस प्रकार के फल मिल सकते हैं। मित्रों, शुक्र से राहु छठवें हों या फिर कुंडली के छठे भाव में राहु कारक ग्रह बनकर बैठे हों तो ऐसी परिस्थिति में अच्छा फल देंगे, जातक को लोकप्रिय बनाएंगे, मधुरभाषी होगा, यानी काम निकालने वाला मधुरभाषी हो, इस प्रकार की संभावना बनती है। लेखक होगा, तकनीकी लेखक हो सकता है, इस बात की संभावना भी बनती है। तकनीकी क्षेत्रों का जानकार हो सकता है। राजनीति की तरफ जातक का झुकाव रह सकता है, विपरीत के प्रति भी कुछ जरूरत से ज़्यादा झुकाव रह सकता है, ठीक है। इसके अलावा कुल मिलाकर ये शत्रु हंता योग बनाएगा, शत्रुओं पर जातक को जीत दिलवाएगा, इस बात की संभावना बनती है। कंप्यूटर के क्षेत्रों में तकनीकी क्षेत्रों का जानकार जातक हो सकता है। इसके अलावा दूरस्थ स्थानों से संबंध बनाने पर उसे लाभ हो सकता है यदि मित्र दृष्टि या फिर स्वराशि वाली दृष्टि जा रही है तब। लेकिन मान लीजिए नीच राशि या शत्रु राशि की दृष्टि जा रही है तो ऐसी परिस्थिति में दूरस्थ स्थानों से दिक्कत का सामना भी उसे करना पड़ सकता है, कानूनी मामलों में फंस सकता है या फिर कह सकते हैं कि रोग इत्यादि जातक को घेर सकते हैं, इस बात की संभावना बनती है। यदि राहु पीड़ित हो जाएं तो परिवार और कुटुंब के लोगों के साथ जातक के मतभेद हो सकते हैं, कड़वी वाणी वाला ये बना सकता है, तो अतः यहाँ पर फिर सावधानी रखनी चाहिए। आइए अब बात करते हैं कि शुक्र से राहु यदि सातवें हों तो किस प्रकार के फल मिल सकते हैं। मित्रों, शुक्र से राहु यदि सातवें बैठ जाएँ तो ये स्थिति भी सामान्यतः ठीक नहीं कही जा सकती। दाम्पत्य जीवन में कहीं ना कहीं मतभेद हों, इस प्रकार की संभावना बनती है। इसके अलावा बुरे रास्तों का अनुसरण भी जातक कर सकता है यदि राहु नीच अवस्था के होकर कुंडली के सप्तम भाव में बैठ जाएं और किसी शुभ ग्रह के प्रभाव में ना हो। कई बार भ्रमात्मक स्थितियां भी बनती है, यानी क्या सही है और क्या गलत है इसका निर्णय जातक आसानी से नहीं कर पाता। लापरवाह किस्म का हो सकता है, संकालु प्रवृत्ति रह सकती है, हालांकि परिश्रमी होगा और जुगाड़ तुगाड़ वाली प्रवृत्ति का उपयोग करेगा जिसके कारण वह कुछ ना कुछ लाभ का अर्जन कर सकता है, ठीक है। हालांकि ऐसा करना उचित नहीं होगा। इसके अलावा जातक को कुल मिलाकर सावधानी बरतनी चाहिए यदि राहु कुंडली के सप्तम भाव में नीच राशि शत्रु राशि के होकर बैठ जाएं तब। मित्रों, शुक्र से राहु यदि आठवें भाव में बैठे हों अथवा कुंडली के अष्टम भाव में राहु ग्रह बैठ जाएं तो ये स्थिति सामान्यतः ठीक नहीं कही जा सकती। पेट से संबंधित रोग ये दे सकता है या फिर कह सकते हैं कि किसी भी प्रकार के ऐसे रोग दे सकता है जिसके कारण उसका स्वास्थ्य ठीक ना रहे, तो सावधानी यहाँ पर बरतें। किसी भी प्रकार के गुप्त कार्य करने से बचना चाहिए। अचानक धनहानि या अचानक धन लाभ के योग भी ये राहु ग्रह देते हैं। अब ये धन लाभ कराएंगे या धन हानि देंगे, ये इस बात पर निर्भर करेगा कि शुक्र कुंडली में कारक है या नहीं, ये देखना होगा। इसके अलावा राहु कुंडली में कारक है या नहीं, ये आपको देखना होगा। किस राशि में बैठे हुए हैं, यदि उच्च अवस्था के होकर बैठे हुए हैं तो आकस्मिक धन लाभ भी करा सकते हैं, लेकिन यदि नीच अवस्था के होकर बैठ गए तो कहीं ना कहीं अचानक धन हानि के योग भी ये बनाते हैं, ठीक है। तो ऐसी परिस्थिति में कोई भी जो कार्य करें तो सोच समझ कर करें, नैतिक तरीके से करें, विधिवत तरीके से करें, तो निसंदेह आप राहु यदि अष्टम भाव में बैठे हैं तो उनके बुरे परिणामों से फिर बच पाएंगे। मित्रों, शुक्र से राहु यदि भाग्य भाव में बैठ जाए तो ऐसा जातक अपने परिश्रम से भाग्य की उन्नति करेगा, भौतिकवादी होगा ऐसा व्यक्ति, लेकिन कई बार मति भ्रम का शिकार भी होगा, यानी क्या करना है क्या नहीं करना है इसका फैसला नहीं कर पाएगा या कर पाने में उसे दिक्कत का अनुभव होगा, यानी परेशानी महसूस करेगा। राहु की दृष्टि शुक्र पर होगी, पांचवी दृष्टि, तो लंपट योग का भी ये निर्माण करेगी, तो विपरीत के प्रति कुछ जरूरत से ज़्यादा आकर्षण रह सकता है। राहु की नवी दृष्टि पंचम भाव पर जाएगी यदि ये भाग्य भाव में बैठे हुए हैं तब, तो ऐसी परिस्थिति में जातक को थोड़ा सावधान रहना चाहिए। और पढ़ाई इत्यादि के दौरान यदि राहु की दशा अंतर्दशा आ जाती है तो ऐसी परिस्थिति में कहीं ना कहीं पढ़ाई में मन ना लगना, इस प्रकार की स्थितियाँ बन सकती हैं। इसके अलावा भाई से या पिता से वैचारिक मतभेद रह सकते हैं और कह सकते हैं कि जातक को थोड़ा दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन यदि राहु शुभ ग्रहों के प्रभाव में आ जाए तो निसंदेह अपनी भाग्य की उन्नति अपने परिश्रम से करेगा, अपने जीवन को उन्नति के शिखर पर ले जाने का प्रयास ऐसे राहु ग्रह जातक को यानी ऐसी परिस्थितियां जातक के लिए उत्पन्न कर देते हैं कि वह अपने परिश्रम से अपने भाग्य को उन्नत कर पाए। मित्रों, शुक्र से राहु यदि दसवें बैठ जाएं या फिर दसम भाव में बैठ जाएं तो ये स्थिति सामान्यतः ठीक कही जाएगी। जातक को ये अच्छा फल देगी। राजनीतिक क्षेत्रों का जानकार जातक रह सकता है, कंप्यूटर तकनीकी क्षेत्रों में उसकी रुचियां हो सकती हैं। इसके अलावा वाणी कड़वी हो सकती है, तो ध्यान रखें कि वाणी पर थोड़ा सा संयम बरतें। शत्रु जातक पर हावी होने का प्रयास करेंगे, लेकिन जातक शत्रुओं पर विजय दर्ज करेगा, इस बात की संभावना बनती है। मामा पक्ष से कुटुंब के लोगों के साथ मतभेद हो सकते हैं यदि इनकी नीच राशि या शत्रु राशि की दृष्टि सेकंड हाउस पर पड़ जाए या फिर छठे भाव पर पड़ जाए। लेकिन यदि ये स्वराशि या उच्च राशि वाली दृष्टियाँ पड़ रही हैं तो इस प्रकार की परिस्थितियाँ उत्पन्न नहीं होगी। हालांकि धन के लिए जातक निरंतर प्रयत्नशील रहेगा और मितव्ययी होगा, यानी कम खर्च करने वाला होता है, इस बात की संभावना बनती है। मित्रों, शुक्र से राहु यदि ग्यारहवें हों या फिर ग्यारहवें भाव में राहु ग्रह बैठ जाएं तो ये स्थिति सामान्यतः अच्छी मानी जाएगी। जातक मेहनती होगा, लेकिन पढ़ाई इत्यादि में मन न लगे, इस प्रकार की सामान्य समस्या रह सकती है। इसके अलावा संतान के साथ वैचारिक मतभेद बने रहें और जीवन साथी के साथ वैचारिक मतभेद बने रहें, इस बात की संभावना भी बनती है। हालांकि जातक कुशल वक्ता होगा और कमाई के लिए शॉर्ट रास्ते भी अपनाने का प्रयास करेगा, तो शॉर्ट रास्ते अपनाने से बचें। कुछ हद तक जातक सामाजिक मर्यादाओं का ध्यान ना रखें, इस बात की संभावना बनती है, तो कृपया ध्यान रखें कि सामाजिक मर्यादाओं का ध्यान रखें ताकि मान सम्मान बना रहे। ठीक है, जातक विद्वान हो सकता है, अच्छा संपादक हो सकता है, लेखक हो सकता है, यदि बुध और पंचमेश की स्थिति कुंडली में शुभ हो। तो ध्यान रखिएगा कि ये हमारे ऊपर निर्भर करेगा कि राहु यदि ग्यारहवें घर में बैठे हैं तो हम किस प्रकार का कार्य कर रहे हैं जिसके कारण इस राहु के शुभ प्रभाव हम ले सकें। यदि शुभ प्रभाव लेना चाहते हैं तो शॉर्टकट रास्ते अपनाने से बचिए, विधिवत तरीके से जो सही रास्ता उसे चुनिए, तो निसंदेह आपको मान सम्मान भी प्राप्त होगा और आप जीवन काल में उन्नति भी दर्ज करेंगे। लेकिन यदि आपने शॉर्ट रास्ते अपनाए तो निसंदेह कहीं ना कहीं अपमान का मुंह भी देखना पड़ सकता है। मित्रों, शुक्र से राहु यदि बारहवें बैठ जाएं तो सामान्यतः ये ठीक नहीं कहा जा सकता, लेकिन दूरस्थ स्थानों में मान सम्मान लाभ मिल सकता है यदि ये स्वक्षेत्री मित्र क्षेत्री होकर बैठे हुए हों। परोपकार की भावना जातक के अंदर रह सकती है यदि ये स्वक्षेत्री मित्र क्षेत्री उच्च राशि के होकर बैठे हुए हों और कारक ग्रह बनकर यदि शुभ होकर बैठे हैं तो दूरस्थ स्थानों में लाभ दे सकते हैं। परोपकार इत्यादि से जातक अपना नाम रोशन कर सकता है, विदेशों में दूरस्थ स्थानों में लाभ प्राप्त कर सकता है। लेकिन यदि मान लीजिए ये नीच राशि या शत्रु राशि को होकर बैठ जाएं, लग्नेश के शत्रु ग्रह बनकर बैठ जाएं, तो इसे ठीक नहीं कहा जा सकता। घरेलू परेशानियां बनी रह सकती हैं, दाम्पत्य जीवन दुखद रह सकता है, पेट से संबंधित रोग जातक को घेर सकते हैं, स्वास्थ्य समस्याएं घेर सकती हैं, कानूनी मामलों में फंस सकता है यदि राहु अशुभ हो जाए तब, ठीक है, और या फिर रोग इत्यादि घेर सकते हैं जिसके कारण व्यर्थ में धन खर्च हो। यानी इनमें से कुछ ना कुछ संभावना बन सकती है, ऐसा आवश्यक नहीं कि सारे हों, लेकिन कुछ ना कुछ समस्याएं देखने को मिल सकती है जिसकी वजह से धन खर्च हो जाए। तो कहने का तात्पर्य यह है कि राहु ट्वेल्थ हाउस में बैठे हों, लग्नेश के मित्र और स्वक्षेत्री मित्र क्षेत्री होकर यदि बैठे हुए हैं तो अच्छा फल देंगे। लग्नेश के शत्रुग्रह होकर बैठ जाएं, नीच राशि शत्रु राशि को होकर बैठ जाएं, तो ऐसी परिस्थिति में दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। मित्रों, कार्यक्रम ज्ञानवर्धक लगा हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।